Hey everyone, welcome back to mini garden. Friends, आज शेयर कर रही हूँ dieffenbachia की कटिंग कैसे प्रोपोगेट करते हैं। घर में ही एक प्लांट से हम कई प्लांट तैयार कर सकते हैं, तो इसकी कटिंग आज शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ये जो देखिए मेरा जो ये dieffenbachia का प्लांट है बहुत फ्लेक्सिबल हो गया है, बिल्कुल ही लेगी सा हो गया है। जो इसकी स्टेम है काफ़ी मतलब इतनी झुकी जा रही है, इसमें सहारा देने के बावजूद ये बहुत ज़्यादा ही झुक गया है। सिर्फ ऊपर सिर्फ पत्तियाँ रह गई हैं और नीचे देखिए काफ़ी सिर्फ स्टेम ही रह गई है। तो आज इसके मैं कटिंग लगाऊंगी। तो फ्रेंड्स, ये मैंने कोकोपीट जो मिट्टी सॉइल मिक्स कर रखा है कटिंग लगाने के लिए। तो फिर फ्रेंड हम जो कटिंग लेंगे इसकी दो दो इंच के ऊपर से लेंगे और डेढ़ इंच हम नीचे काट देंगे। तो ये देखिए, और हमें कट ऐसे करना है धार जिससे जिसकी जो चाकू है जो जिससे आप काटोगे वो, वो काफ़ी तेज़ धार होनी चाहिए, जो एक ही बार कट जाए। तो फ्रेंड्स देखिए, ये सिर्फ स्टेम ही रह गई थी, इस वजह से मुझे हर जिस plants को कट करना पड़ा। तो फ्रेंड जब भी आप कट करोगे तो इतना ध्यान देना, जो इसमें छोटी छोटी आइज़ होती है ना, इन इसमें छोटे छोटे एक पफ्स बने रहते हैं, उसको कट मत करना, उसको थोड़ा नीचे से कट करना, जिससे कि हम जब मिट्टी में लगाएंगे तो ये ऊपर साइड होना चाहिए और यहीं से एक नई स्टेम आएगी और छोटा सा जो बेबी पफ निकलेगा इधर से ही आएगा। तो उसको कट मत करना, थोड़ा ध्यान से देख के दो दो इंच ऐसे काटना कि उसके आइज़ नहीं कटे और आइज़ थोड़ा नीचे हो जाए जहाँ से आप कट लगाओगे। तो देखिए, ये मैंने पांच कटिंग तो कर ली थी और इससे मेरे पांच कटिंग ये है, इसमें कौन सा तैयार होगा वो प्रोपोगेट होने के बाद ही पता चलेगा। और दूसरा ये है, इसको मैं इसी पॉट में लगा दूंगी। तो फ्रेंड्स ये है रूटिंग हार्मोन्स जो एलोवेरा से भी लग जाता है। तो मैंने इनके जितने भी आ, कटिंग थे सब में मैंने इसका जेल लगा दिया एलोवेरा का। आपके पास जो भी होगा आप वो लगा लीजिए, रूटिंग हार्मोन्स हो या फिर एलो एलोवेरा से भी बहुत जल्दी लग जाता है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने सब में ही लगा दिया था जेल जितने भी मेरी कटिंग्स हैं। तो इसमें थोड़ा थोड़ा मतलब मैंने काफ़ी लगा दिया था जिससे कि ख़राब भी ना हो, जिस क्योंकि एलोवेरा से क्या है फंगस भी नहीं पड़ता और इसमें रूटिंग हार्मोन्स का ही काम करता है एलोवेरा। तो एलोवेरा तो हर बहुत ही अच्छा है, लाभदायक है। तो एलोवेरा का प्लांट भी लगाइए करें फ्रेंड। इसमें भी मैंने एक थोड़ी सारे में इसमें मैंने जेल लगा दिया था एलोवेरा का। तो फ्रेंड्स मैंने इसमें ही इसको लगा दिया, देखिए, क्योंकि अगर ये स्टिक रहता तो अच्छा नहीं लगता सिंगल, तो मैंने इसको लगा दिया था इसी में, तो ये हो जाएगा। और इसकी कटिंग देखते हैं ये कैसा होता है। पर अभी अधिकतर मैंने अभी तक कटिंग लगाई है तो सब मेरी कटिंग काफ़ी सक्सेस हुई है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, कुछ कटिंग्स तो मैं सीधी ऐसे ही मतलब इसी के ऊपर लंबी से लगा दूंगी जिसकी सिर्फ आईज़ ऊपर हो इसकी। तो तीन कटिंग में इसको इस तरह ही लगाऊंगी, शेप में लगाऊंगी। और दो कटिंग है जो मैं सीधी खड़ी करके ही लगाऊंगी फ्रेंड्स। तो ये देखिए, ये मेरे पास बोतल है, इसमें ही कटिंग में लगाऊंगी। डिस्पोजल डिस्पोजल ग्लास होती है तो मैंने इसमें ही लगाया।
और कटिंग किसी में भी आप लगा लीजिए, पर कटिंग लगाने के बाद आप हमेशा इनको सेमी शेड में ही रखिए फ्रेंड्स। और ये बहुत अच्छे से लग जाता है। और फ्रेंड बार बार इसको चेक भी मत करना। कभी कभी क्या होता है, हम लोग मतलब इतने ऐसे होते हैं ना <laughs> कि कटिंग लगी कि नहीं लगी तो हम बार बार चेक करते हैं। तो कटिंग लगाने के बाद एक बार भी आप चेक मत करिए, बस उसको देखते रहिए, उसको टच मत करना। बार बार छूने और हिलाने से इनकी कटिंग क्या होता है, इनकी रूट जो हिल जाती है, जो भी फिर गलने लग जाता है, तो कभी भी टच मत करना, एक ही जगह ही इसको सेमी शेड में रखना। और देखिए थोड़ी सी मिट्टी ऊपर डाल दीजिए थोड़ा थोड़ा, तो बस ये कटिंग तैयार होगी। तो फ्रेंड्स आप भी ऐसी कटिंग घर में लगाई, एक प्लांट से कई प्लांट तैयार कर सकते हो। फ्रेंड कैसी लगी मेरी video, please like share comment ज़रूर से करना।